Good morning children. Welcome to maths class children. Children today we are going to do subtraction with regrouping two digit numbers. ठीक है? आज हम Subtraction करेंगे Regrouping two digit numbers के साथ में, ठीक है? तो फ़र्स्ट सम एग्जांपल उन्होंने दे रखी है सॉल्व भी की है, मैं आपको समझा देती हूँ, ध्यान से सुनिए बेटा। सब्ट्रैक्ट सिक्स फ्रॉम थर्टीन हमें सिक्स को थर्टीन से सब्ट्रैक्ट करना है, उसके लिए हम क्या करेंगे, ऊपर थर्टीन लिखेंगे जल्दी से और थर्टीन के नीचे थ्री के नीचे सिक्स लिख देंगे, ठीक है? आ, अभी we can not subtract six ones from three ones ऊपर हमने थर्टीन लिखा नीचे हमने सिक्स लिखा तो हम थ्री में से वंस प्लेस से शुरू करेंगे ना वंस प्लेस में ऊपर थ्री है नीचे सिक्स है तो थ्री में से सिक्स तो हम सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते ना three is smaller than six वो नहीं कर सकते तो हम क्या करेंगे अभी हम हमारे पास जो टेंस है ना टेंस कितना है? वन टेन है तो हम क्या करेंगे वन टेन को कन्वर्ट कर देंगे किसमें? वंस में। वन टेन को हम वंस में कन्वर्ट कर देंगे तो टेन वंस आ जाएगा, है ना? वो टेन वंस हम ऐड ऑन कर देंगे हमारे थ्री वंस में तो हमारे पास कितने वंस हो जाएँगे? थर्टीन वंस हो जाएँगे, है ना? यहाँ पे नीचे देखो मैच बॉक्स और मैच स्टिक दे रखी है ना नीचे। एक उन्होंने मैच बॉक्स दे रखा है, वो एक टेन का ग्रुप है, ठीक है? और मैच स्टिक्स जो है वो थ्री है नीचे। तो हम मैच बॉक्स में से मैच स्टिक निकाल के हम इसको क्या करेंगे? इसमें वंस में ऐड ऑन कर देंगे। तो हमारे पास कितनी मैच स्टिक्स हो जाएँगी? थर्टीन मैच स्टिक्स हो जाएँगी, मीन्स थर्टीन वंस हो जाएँगे हमारे पास, है ना? अभी थर्टीन वंस में से हमें कितने वन सब्ट्रैक्ट करने हैं? सिक्स वन जो है हमें सब्ट्रैक्ट करने हैं। उन्होंने नीचे दे रखा है थर्टीन मैच स्टिक्स लगाई हैं, उसमें से उन्होंने सिक्स को काट रखा है। तो हमारे पास कितनी बच गई पीछे? Seven ones, seven match sticks बच गई, सेवन वंस बच गए, ठीक है। ये हमारा आंसर है, सेवन हमारा आंसर है, है ना? वैसे हमें नीचे भी दे रखा है, वो करेंगे, उन्होंने दे रखा है सेवन फ्रॉम थर्टी टू। अब हमें सेवन को थर्टी टू से सब्ट्रैक्ट करना है। जल्दी से थर्टी टू को ऊपर लिख लीजिए और नीचे सेवन को लिख लीजिए। सेवन वंस प्लेस पे आ जाएगा, वंस प्लेस पे ऊपर हमारा टू है, नीचे हमारा सेवन है। अगेन ऊपर टू है, two is smaller than seven है ना, टू सेवन से छोटा है, तो छोटे नंबर में से हम बड़े नंबर को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते ना। तो अब हम क्या करेंगे, इससे पहले वाले नंबर से हम लोग हेल्प लेंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, वहाँ से एक टेन ले लेंगे, उस टेन को हम कहाँ ऐड ऑन करेंगे, अपने टू टू के साथ में, टू वन जो हमारे पास है ना वहाँ पे ऐड ऑन कर लेंगे। तो हमारे टेंस कितने बच गए, थ्री टेंस थे, थ्री टेंस में से एक टेंस हमने लेके वंस में कन्वर्ट कर दिया, तो हमारे पास यहाँ टू टेंस बच गए। और हमारे पास जो टू वंस थे हमारे पास ट्वेल्व वंस हो गए, क्योंकि हमने एक टेंस का ग्रुप वहाँ से लिया है, तो हमारे पास ट्वेल्व वंस कितने हो गए, ट्वेल्व हो गए, है ना। अभी हम ट्वेल्व वन में से सेवन वन माइनस कर देंगे तो कितना बच जाएगा, फाइव वंस बच जाएगा, है ना। तो हमारा आंसर क्या है, टू, हमारे टेंस प्लेस पे टू है और वंस प्लेस पे फाइव है, तो हमारा आंसर क्या है, ट्वेंटी फाइव, है ना। वैसे ही हमें ये लास्ट का सम भी करना है, मैं समझा देती हूँ, बट आपको करना खुद से है।
फिफ्टीन माइनस सेवन दे रखा है। तो हमारा टेन कितना है यहाँ पर? वन टेन है और हमारा वंस कितना है? फाइव वंस है। अगेन फिफ्टीन को ऊपर लिखिए, नीचे सेवन को लिख लीजिए जल्दी से। अब जो वंस प्लेस पे फाइव ऊपर है, नीचे सेवन है है ना? तो five smaller than seven, five छोटा है, फाइव में से हम सेवन को कट नहीं कर सकते, तो क्या करेंगे हम? हम टेन प्लेस वाले से हेल्प लेंगे। टेन प्लेस में जो वंस है वंस है, वहाँ से हम एक टेंस का वंस का ग्रुप ले लेंगे, टेन ले लेंगे, ठीक है? तो हमारा कितना हो जाएगा? फिफ्टीन वंस हो जाएंगे, ठीक है? फाइव वंस में हमने टेन वंस और ऐड ऑन कर दी, हमारे पास फिफ्टीन वंस हो गए। अब हम फिफ्टीन वंस में से सेवन वंस निकाल देंगे तो हमारे पास कितने वंस रह जाएंगे? एट वंस। तो हमारा आंसर कितना है यहाँ पर? एट। तो आपको आज का यही होमवर्क है, सॉल्व करिए और ध्यान से समझिए बेटा। Okay, bye children, have a nice day.